Hey everyone, welcome back to my channel. So friends, video शुरू करने से पहले कुछ शुरू कहना चाहती हूँ आप सबसे। एक्चुअली मेरे इस एफएफ के पार्ट वन पे जैसा आप लोग का रिस्पॉन्स है, सच कहूँ ना तो मुझे एफएफ तो क्या, मुझे इस चैनल को भी कंटिन्यू करने का बिल्कुल भी मन नहीं है। I really don't want to write F Fs any more, क्योंकि आप सबका सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो मुझे लिखने का मन नहीं करता है। और क्या ही बोलूँ, कितना भी मेहनत कर लो, कितना भी कुछ कर लो, लेकिन व्यूज़ वैसे के वैसे ही हैं। ना तो चैनल पर व्यूज़ हैं, ना वीडियोस पर लाइक्स हैं। तो आप ही सोचो कि कैसे मन करेगा स्टोरी लिखने का। लेकिन खैर, अब मैंने एफएफ शुरू किया है तो इसे मैं एंड ज़रूर करूँगी। तो देखते हैं आगे क्या होता है। अगर सब सही रहा मैं इस चैनल को आगे ज़रूर कंटिन्यू करूँगी, नहीं तो फिर आई थिंक ये मेरा लास्ट एफएफ होगा इस चैनल का। तो चलिए, बहुत वक्त ले लिया आप सबका, स्टोरी को शुरू करते हैं। विंग ने जब अचानक से वांगजी को पीछे से अपने गले से लगा लिया तो वांगजी चौंक गया, लेकिन जब उसे एहसास हुआ कि वो कोई और नहीं उसका विंग ही था, तो वांगजी ने तुरंत विंग को अपने गले से लगा लिया और कहा, Wing, I love you, I love you so much. और तुमने पता है मुझे कितना हर्ट किया है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम यहाँ आए हो, और गागा ने भी मुझसे सच छुपाया। आई वॉज सो सैड कि मेरी लाइफ का इतना इम्पोर्टेंट मोमेंट था, इतना बड़ा दिन था और मेरी वाइफ ही नहीं आई मेरे लिए। विंग, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? हाँ, how could you do that? Wing बोला, आई एम सॉरी हस्बैंड, मैं मैं बस आपको सरप्राइज़ करना चाह रहा था। मेरा इरादा आपको सैड करने का बिल्कुल भी नहीं था। मुझे नहीं पता था कि आप। तभी वांग जी ने विंग को अपने से थोड़ा दूर किया और उसकी आंखों में देखते हुए कहा, विंग, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे नाराज़ हो? क्या मेरी किसी बात से तुमको बुरा लगा है? आई नो कि पिछले कुछ वक्त से मैं तुम्हें टाइम नहीं दे पा रहा हूँ। विंग, मैंने तुमसे बात करनी चाहिए थी, लेकिन कभी तुम कॉल रिसीव ही नहीं करते थे, इसलिए मुझे शिचन काका को कॉल करना पड़ता था और तुम्हारे बारे में पूछना पड़ता था। विंग वांगजी की बातें सुनकर मन में बोला, सॉरी हस्बैंड, मैं मैं भी आपको सच नहीं बता सकता हूँ कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, इसी वजह से मैं आपका फ़ोन नहीं उठा पा रहा था।
विंग ने तभी वांग जी के लिप्स पर किस कर लिया और कहा, हस्बैंड, मैं मैं कभी आपसे नाराज़ नहीं हो सकता हूँ। आपने ऐसा कैसे सोच लिया? हाँ, आपको तो पता है ना कि मैं कितना लापरवाह हो जाता हूँ कभी कभी, ध्यान ही नहीं रहता मेरा। सॉरी, मेरी वजह से आप परेशान हुए। आपको पता है ना कि मैं आपसे कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ। और हस्बैंड, आपको तो मैं बताना ही भूल गया, शीजे और जेंग चेंग को जब पता चला ना कि आपको आर्मी में अवार्ड मिल रहा है ना, तो वो तो बहुत खुश थे कि मतलब मैं बता नहीं सकता वो कितने खुश थे। तभी वांग जी ने विंग की कमर पर हाथ रखा और उसे अपने करीब लाते हुए विंग के कान के पास सिडक्टिव वॉइस में कहा, और मेरी वाइफ को कैसा फील हुआ था? अभी तक तो उसने मुझे बताया भी नहीं। हम्म, बताओ मुझे विंग। विंग का फेस पूरा रेड हो गया था। वो बोला, हस्बैंड मुझे बहुत अच्छा लगा था, लेकिन ये, ये आप क्या कर रहे हो? अगर किसी ने हमें ऐसे देख लिया तो? हम आर्मी कैंप में है ना, आपको पता है ना। वांगजी की आइज़ बहुत ही ज़्यादा सिडक्टिव हो गई थी। वो बोला, Wing, you know something, I really want to kiss you so passionately कि मैंने कैसे कंट्रोल कर रखा है ना, ये मैं ही जानता हूँ। फिक्र मत करो, मैं यहाँ तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं करूँगा। तुम्हारा हस्बैंड इतना तो समझदार है ही, लेकिन घर पर वापस जाके विंग, मैं तुम्हें अपने से दूर नहीं जाने दूँगा। ये सुनते ही विंग चौंक गया और बोला, हस्बैंड आपका आपका घर से क्या मतलब है? क्या आप? उसकी आंखों में खुशी के आंसू आ गए थे। विंग बोला, बताइए ना हस्बैंड। वांग जी ने प्यार से विंग के फेस को कैरस किया और कहा, माय डियर वाइफ, मुझे पूरे दो महीने की लीव मिली है। अब मैं तुम्हारे साथ बिना किसी फिक्र के, बिना किसी टेंशन के रह सकूँगा। विंग एक पल तो कुछ भी नहीं बोला, जैसे कि वो यकीन ही नहीं कर पा रहा था इस बात पर। तभी मानो वो होश में आया हो। वो वांग जी से बोला, हस्बैंड, आप आप सच कह रहे हो? आप आप मेरे साथ अपनी फैमिली के साथ पूरे दो महीने तक रहोगे? आप सच कह रहे हो ना? विंग के फेस पर एक बहुत ही ज़्यादा ब्राइट स्माइल आ गई थी। वो बोला, बताइए ना हस्बैंड प्लीज़। वांग जी ने विंग के आंसू पोंछे और कहा, हाँ, अब मैं पूरे दो महीने तक तुम्हारे साथ अपनी फैमिली के साथ रहूँगा विंग। ये अब तक की मेरी सबसे लॉन्ग लीव मिली है मुझे, जो कि मुझे बहुत रिक्वेस्ट करना पड़ा था अपने सीनियर्स से। Wing, I love you, I love you so much. तो अपने हस्बैंड लान वांगची के पास सुनकर विंग बोला, I love you too husband. कुछ देर बाद वो दोनों अपनी फैमिली यानी लान और लान किरण के पास वापस आ गए। शुयांग और शाओ शिंगशन भी वहीं पर थे।
शुयांग धीरे से बोला, शाओ देखो तो ज़रा, लान वांग जी का फेस कितना ब्राइट हो गया है। अभी कुछ देर पहले तक कितना उदास था वो। उसके बाद सुनकर शाओ बोला, हाँ तो क्यों नहीं होगा, उसका विंग जो उसके पास आ गया है। कितने दिन बाद तो वो अपनी वाइफ से मिल रहा है। लेकिन शुयांग अब तुम प्लीज़ कोई गड़बड़ मत करना, ठीक है? तुमने वांग जी का अच्छा खासा मूड ख़राब कर दिया था, प्लीज़ अब और नहीं करना कुछ भी। तो उसके बाद सुनकर शुयांग हंसा और बोला, हाँ बाबा हाँ, अब मैं कुछ नहीं करूँगा और कुछ भी नहीं कहूँगा। वांग जी ने विंग का हाथ अपने हाथ में पकड़ रखा था। तभी लानकुरन बोले, वांग जी विंग तुम्हें कहाँ मिला? तो विंग मिस्चीवियस वे में बोला, अंकल मैंने कहा था ना कि मैं हस्बैंड को सरप्राइज़ देना चाहता था, बस वही हुआ है। तभी वांग जी बोला, गा मुझे आपसे एक शिकायत है, आपने मुझे क्यों कहा था कि विंग नहीं आया है? आप भी विंग की संगत में रह कर के झूठ बोलना सीख गए हो ना? यह सुनते ही लाशिशन बोले, वांग जी प्लीज़ मुझे गलत मत समझो, ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तुम्हें सच बताना चाह रहा था। लेकिन विंग अच्छे से जानता था कि वांग जी अपने बड़े भाई लाशिचन की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है और वो नहीं चाहता था कि उनके बीच में किसी भी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग हो। वो तुरंत बोला, हस्बैंड शिचन गागा की इसमें कोई गलती नहीं है, अगर उन्होंने आपसे कभी कुछ छुपाया है तो सिर्फ मेरी वजह से। आप तो जानते हो ना मैं कैसा हूँ, मैं ही रोने लगता था कि वो आपको कुछ ना बताएं। प्लीज़ प्लीज़ हस्बैंड आप काका पर गुस्सा मत होना। वांग जी का फेस बिल्कुल सीरियस हो गया था। वो बोला, विंग तुम्हें अच्छे से पता है ना, you know ना कि मुझे झूठ पसंद नहीं है बिल्कुल भी, फिर चाहे तुम बोलो, गागा बोले या फिर कोई और। विंग बोला, हस्बैंड I am sorry ना, प्लीज़ आप। तभी वांग जी बोला, विंग हम बाकी की बातें घर पर करेंगे। तभी उसे शुयांग की तरफ देखा और कहा, मैं नहीं चाहता कि कोई हमारी पर्सनल लाइफ के बारे में जाने या हमारी बातें सुने। शुयांग तो बिल्कुल शॉक्ड हो गया। वो बोला, लान वांग जी तुम तुम मुझे बोल रहे हो? हाँ तुम मुझे बोल रहे हो ना? मैंने कब मैंने कब? तभी शाओ शिंगचन ने उसे रोका और कहा, शुयांग वांग जी का मूड ठीक नहीं है, तुम क्यों आफत ले रहे हो अपने सिर पर? वो उसके और विंग के बीच की बात है ना। वांग जी ने तभी अपने अंकल और भाई से कहा कि मैं आप सबको एक बात बताना चाहता हूँ कि मुझे पूरे दो महीने के लीव मिली है, तो आज अवार्ड फंक्शन एंड होने के बाद मैं आप सबके साथ घर चल रहा हूँ। लान कुरन बोले, वांग जी ये तो बहुत अच्छी बात है कि कितने टाइम बाद ऐसा दिन हम देख पाएँगे। कितना टाइम हो गया है ना जब हमने फैमिली डिनर डिनर नहीं किया है और जब से हमने फैमिली डिनर नहीं किया है और साथ ही हमने बैठ के बातें भी नहीं करी हैं। मैं बहुत खुश हूँ। शिचन बोले, वांग जी प्लीज़ अपने बड़े भाई से नाराज़ मत होना। उनकी बात सुनकर वांग जी बोला, गागा इट्स ओके, मुझे पता है कि आपकी इसमें कोई गलती नहीं है और हाँ जिसकी गलती है उससे तो मैं घर जाके बात करूँगा। विंग की हार्ट बीट बहुत तेज़ हो गई थी। वो जानता था कि वांग जी को कितना ज़्यादा गुस्सा आता था। वैसे तो वो बहुत शांत रहता था लेकिन उसका गुस्सा बहुत ख़राब था। वो बोला, हस्बैंड मेरी बात तो सुनिए ना, मैं वो, लेकिन वांग जी ने उसको कोई रिप्लाई नहीं दिया। अवार्ड फंक्शन एंड होते होते शाम हो गई थी। वांग जी ने अपने सारे सीनियर्स को बो किया। तभी एमिंग बोले, वांग जी अपने इन हॉलीडेज़ को अच्छे से एंजॉय करना और आई होप जल्दी हमें तुम गुड न्यूज़ भी दोगे। हमें गुड न्यूज़ सुननी है वांग जी। उनकी बात सुनते ही वांग जी बोला, सर आप। विंग बेचारा तो शर्म के मारे वांग जी के पीछे छुप गया। तभी नेमिंग जो बोले, ऑल राइट ऑल राइट, अब मैं तुम्हारा और तुम्हारी फैमिली का और वक्त नहीं लूँगा। Have a safe journey. Army camp area से लेंस का घर अप्रॉक्सीमेटली मतलब ये लगभग 400 किलोमीटर्स की दूरी पर था, तो इसीलिए घर पहुंचते पहुंचते रात का बारह बज गया था। पूरे रास्ते विंग वांग जी से बातें करता चला आ रहा था कि वो ऐसा करेगा वैसा करेगा, वो यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे घूमने, और भी पता नहीं कितनी सारी बातें। और वांग जी ने उसकी बात का जवाब सिर्फ हाँ या ना में ही दिया था। इन टोटल उसने ज़्यादा कुछ नहीं कहा था और उसका असर ये हुआ कि घर पहुँचते पहुँचते विंग को नींद आ गई थी। वांग जी ने उसे अपनी लैब में लेटा लिया। लेंस के घर के बाहर कार रुकी। लान किरण तो घर के अंदर चले गए। शीशा ने जब विंग को नींद में देखा तो वो हंसा बोला, पूरे रास्ते विंग एक मिनट के लिए भी चुप नहीं हुआ था और देखो देखो इसे, घर पहुंचते ही इसे नींद आ गई। वाह कितना बढ़िया काम किया ना इसने। वांग जी बोला, गा आप आप चलिए, मैं मैं विंग को लेकर बस आता हूँ। तो शिशन बोले, ठीक है वांग जी, मैं और अंकल अपने अपने रूम्स में चले जाएंगे, ठीक है, तुम तुम विंग को लेकर अपने रूम में चले जाना, हम कल बात करेंगे, ऑलरेडी काफ़ी ले, लेट हो चुका है। वांग जी ने प्यार से विंग की ओर देखा और बोला, माय लव, तुम तो कह रहे थे कि मेरे लिए कोई सरप्राइज़ है तुम्हारी तरफ से, और देखो तो ज़रा तुम खुद ही सो गए। हाँ अब मेरे सरप्राइज़ का क्या होगा, ये तो गलत बात है ना। विंग, मुझे मेरा सरप्राइज़ चाहिए। बहुत लेट हो गया था इसलिए लानकरन और शिचन अपने अपने रूम में चले गए थे। वांग जी विंग के पास था। वो बोला, विंग कोई बात नहीं है, मैं इंतज़ार करूँगा। उसने बहुत केयरफुली विंग को अपनी बाहों में उठाया और उसे घर के अंदर ले जाने लगा। रात बहुत हो गई थी, इसलिए लान कुरन और लान शिजन अपने अपने रूम्स में चले गए, क्योंकि काफ़ी थक गए थे वो लोग। वांग जी विंग को आर्म्स में लिए हुए अपने रूम तक पहुँचा। किसी तरह से उसने रूम का डोर ओपन किया और फिर साइड वॉल पर लगे लाइट स्विच को ऑन किया। लेकिन जैसे ही उसने अपने रूम की हालत देखी तो वांग जी को तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये उसी का रूम है। वांग जी को हमेशा से चीज़ों को उनकी जगह पर रखना, रूम को क्लीन, नीट एंड टाइडी रखना पसंद था। उसी जगह विंग उसके बिल्कुल अपोजिट नेचर का था। रूम में और बेड पर कोई भी चीज़ अपनी जगह पर नहीं थी और बेड पर तो विंग ने वांग जी और अपनी मैरिज की फ़ोटोज़ रखी हुई थी। साथ ही वो पिलो भी जो वांग जी ने विंग की ज़िद करने पर बनवाई थी, उस पिलो पर उन दोनों की फ़ोटो थी। वांग जी ने गहरी सांस ली। वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा थका हुआ था इतनी लॉन्ग जर्नी के बाद, इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो अगले दिन रूम को साफ़ करेगा। वांग जी ने बहुत केयरफुली विंग को बेड पर लिटाया, उसके कोट को निकाला और विंग को बेड पर प्रॉपरली प्रॉपरली लिटाने के बाद ड्रॉर से अपने नाइट क्लॉथ्स निकाले और फिर अपने क्लॉथ्स चेंज करने लगा। जब वो पीछे मुड़ा तो उसने देखा विंग ने उस पिलो को अपने गले से कसकर लगा रखा था और वो सो रहा था। वांग जी धीरे धीरे कदमों से बेड के पास गया और उसके पास से वो पिलो हटाने लगा, लेकिन विंग उसे अपने से दूर करने को बिल्कुल तैयार ही नहीं था। वांग जी ने धीरे से उसे उसके कान के पास कहा, माय डियर वाइफ, तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारे पास है और अभी भी तुम इस पिलो को अपने गले से लगाए हुए हो ना, ये तो गलत बात है विंग। प्लीज़ विंग, मुझे तुम्हें गले लगाने दो ना। और कुछ यूँ हुआ जो वांग जी ने सोचा भी नहीं था। अचानक से विंग ने वो पिलो छोड़ दी। यह देखकर वांग जी चौंक गया। उसने तभी विंग को अपने बाहों में ले लिया, कहा, विंग, तुम तुम नाटक तो नहीं कर रहे हो ना सोने का, जो मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुमसे घर जाके बात करूँगा? विंग, अगर अगर तुम नाटक कर रहे हो तो प्लीज़ अपनी आंखें खोलो ना, तुम्हारा हस्बैंड तुम्हें प्यार करना चाहता है। प्लीज़ विंग, प्लीज़। तुम्हें नहीं पता कि मैंने खुद को अभी तक कैसे कंट्रोल किया है। Wing, Wing, I want to make love with you, please नींद से जाग जाओ ना। इतने टाइम बाद हम एक दूसरे के इतना नज़दीक आ पाए हैं, एक दूसरे को टाइम दे पाए हैं और देखो तुम सो गए। ये कहकर वांग जी ने विंग के लिप्स पर एक सॉफ्ट किस किया और फिर उसके फेस पर ढेर सारे किसेस किए। उसके अल्फ़ा फेरोमोन्स रिलीज़ होने लगे थे और साथ ही वांग जी की बॉडी हीटअप होने लगी थी, अराउज्ड होने लगी थी। जब वांग जी विंग के लिप्स पर किस कर रहा था, अचानक से उसी वक्त विंग की नींद खुल गई। वो वांग जी को खुद को किस करते हुए देखकर थोड़ा सा चौंक गया, लेकिन वो शाय भी फील कर रहा था। वो बोलना चाह रहा था, लेकिन वांग जी ने उसे कुछ कहने ही नहीं दिया। वो उसे किस करते ही चला जा रहा था। तभी विंग ने उसे अपने से थोड़ा दूर किया और कहा, हस्बैंड, मुझे सांस नहीं आ रही है। हाँ वांग जी की आइस और ज़्यादा सिडक्टिव हो गई थी। वो बोला, Wing Wing I love you. Wing बोला, हस्बैंड, हम हाँ हम हम घर कब आए? तभी वांग जी ने उसकी शर्ट के बटन्स को ओपन करते हुए कहा, विंग, हम बाकी की बातें ना बाद में करेंगे, बट प्लीज़ प्लीज़ पहले मुझे तुम्हें प्यार करने दो। विंग समझ गया था कि आज रात, आज पूरी रात उसे सोने नहीं मिलने वाला था। वांग जी इतने दिन का जो उनके बीच में दूरी थी उसे पूरा करना चाह रहा था विंग को प्यार करके। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and have a nice day everyone.